असलाम लेकुम एवरीबरीबर आप देख रहे हैं मेरा चैनल एमने पॉलिटिकल साइस्विश सिमिश्या यह फॉरन पॉलिश्य ऑफ पाकिस्तान से रिलेटेट लक्षग हो रहा है इसका पेपर है मंदे को इस टू मिनिट्स मैं लिक्स पॉरवर्ड कर दू ताकि वट्सप पे जो स्टूडेंट्स हैं उनको मालूम हो जाए कि मैं ओनलाइन आ गई हूँ मेरा वट्सप का नंबर है 03060988187 इस मैं वट्सप नंबर अगर आप लोग किसी भी स्टूडी से रिलेटेड हैं इस प्लेकल साइंस इंटर्नेशनल र्लैशन्स पाक स्टर्डिजेग स्टडीर स्थे अउर्दु एवर्ट स्ट्सट्स हैं यहां किसी बी इनिवस्टी के स्टूडन्थ है वी चीUR से हैं और आप चाते हैं कि ऑपने लिए गाईलेंड लेना चाहते हैं या फिर आप लोग नेस्स पर्देन लाइक में जाना चाहते हैं कि आप लोग ने क्या करना है और क्या नहीं करना तो उस लिए आप लोग क्या करेंगे कि मेरा ग्रूप butterflies ng लें आपको पर दस टीटेल्स अपनी लाइफ के हमाले से एनी प्रोग्राम्स ऑफ एजूकेशन्स गौवर्मेंट्स हर तरह से इंफर्मेशन्स ग्रूप्स एक्टिव हैं अभी कुछ दिनों के लिए मैंने भंद की हूँ है क्योंके पेपर्स चल रहे हैं उसके पात इन्शाला ये नमंबर के आप लोगों के लिए ये गाले फिट है कि आप लोग एक साल में दो डिग्री और कर सकते हैं पंजाब इन्यूरस्टी से सर्गोदा इन्यूरस्टी से इस अप बेस्ट ऑपर्चुनिटी इस टू अचीव न्यू डिग्री ठीक हैं आप लोग आई यार में पॉलिटिकल करसकते हैं दो इनुवेस्टी से और की टाइम में आप विविए of 2 डिग्री बी कर सकते हैं इस तरह की टीटेल्स अगर आपको चाहिए हो तो आप मेरा गूरु चॉइऑ या मुझे नोपको कब मॉर्निग में तो उसके लिए स्टेटून चले जी देख लेते हैं अब और दूसरा सबसे बढ़ी बात सर्गोदा उनिवेस्टी की जो पेपर्स हैं बहुत टफ हो रहे हैं कंटेंपरिरी मुस्लिम वर्ल देख के ना मेरे होश उड़ गे कि यह क्या पेपर सेट किया हुआ है और आप कभी सोच के भी यह पेपर मत रखना पंजाब इनिवेस्टी वालों को भी यह एक होंगे पाकिस्तान जिसको एक्सटर्नल रेश्ट ऑफ पाकिस्तान भी कहते हैं इसमें तो सबसे पहले आप लोगों को फॉरन पॉलिसी का मतलब पता होना चाहिए शॉर्ट कोशन में अक्सर आता रहता है फॉरन पॉलिसी किया है अच्छा जी फॉरन पॉलिसी क्या है उर्दू में मैं बताने लगी तो साथ सा जिवाब बताऊंगे पहले हम शॉर्ट करने लगे है फिर लोंग को मैं थोड़ा सा टैच करूंगे और साथ सा शॉर्ट और लोंग दोनों हो जाएंगे ठीक है आप लोगों के लिए थोड़ मकसूस हालात और वाकियां में अपने कौमी मफादात और मकासित के असूल के लिए दूसरे रियास्तों से तालुकात काइम करने के लिए जो तर्जी अमल और रविया इक्तियार करती है उसे खारजा पॉलिसी कहते हैं ठीक है अच्छा जी अब इसके अंदर एक सवाल ओ र करती है जो पहली पॉलिसी को अपसट करती है तो उस नई पॉलिसी को नजरसानी पॉलिसी कहते हैं नमबर त्री पर जी खारजा पॉलिसी मकासिद लिखें अब खारजा पॉलिसी के मकासिद काफी ज्यादा होते हैं लेकिन आप लोगों ने जो लिखने हैं वो मकासिद जहती के अंदर तीन, दो और सब हेडिंग बनेंगी अलाकाई तहफूज एंड स्यासी अजाबी ठीक है? अच्छा जी दूसरे नंबर पर इसका है कोमी तहफूज, कोमी तहफूज के अंदर भी दो सब हेडिंग है, अमन मुहाइदाद, जाती तहफुज के मुहाइदाद, नमबर थ्री पर इसके जो बंद्राइ पॉइंट, एक्तिसादित रखी, नमबर चार पर कौमी ताकत, नमबर पांच पर कौमी नजरियाद, नमबर सिक्स पर कौमी वखकार, नमबर सैवन पर ब्यानल अक्वामी रवाबित ये खारजा पॉलिसी के साथ मकासित जो मैंने आपको बता दी है ठीक है ये और आल आपकी फॉर्ण पॉलिसी में कोई भी कॉशन आएगा तो आप इसमें लिख सकते है ठीक है नेशनल आइडियोजीत क्या है कौमी नजरियाद क्या है ये भी शॉर्ट कॉर्शन लाता है फॉर्रन पॉलिसी इसके पेपर में ठीक है असूल जवाबित का ऐक ऐसा गुनियादी धाचा जिस पर रियास्तिय अवाम मुटत्विक होते हैं कौमी नजरियाद क्या देह ठीक है अच्छे जी एक सवाल long में भी आ रहा और short में भी आ रहा है ठीक है long में कौन से सवाल आ रहा है जी खारजा पॉलिसी को मतासिर करने वाले अमामिल ये शौर्ट में भी अक्सर आ जाता है सवाल तो जी मैं इसके पॉइंट्स बताने लगी हूँ अभी थोड़ी से देर बाद जब ये शौर्ट कोशन्स खतम होंगे तो मैं लॉंग कोशन्स की तरह आँगी तो तब मैं आपको इसको डिटेल में बता दूगी खारजा पॉलिसी को मतासिर करने वाले अमामिल दो तरह के होते अमामिल अनासिर ये दोनों एकी लवज है अगर अनासिर का लवज आते हो तब भी आपने यही लिकना और अवामिल आते हो तब भी आपने यही करना है ठीक है नमबर वन पर अंदरूनी अवामिल है नमबर दो पर है बैरूनी अवामिल अंदरूनी अवामिल कौन से होते हैं जो पाकिस्तान के अंदर रहते हुए जो पाकिस्तान की खर्जा पोलिसी को मतासिर करती हैं अंदर कौ कोंगों से हमामिल हैं? हमारा जिग्राफिया, हमारा रकबा, मौशी तरक्की, तारीक और सिकाफ़त, कौमी तरक्की, टेकनॉलिजी और तालीम, मीडिया का किरदार, समाजी धाचा, सियासी इदारे, सियासी एहतिसाब, सियासी माहौल और क्यादत. ये सारे अंदरुनी अमामिल थे जो के पाकिस्तान की खार्जा पॉलिसी को मतासिर करती हैं. अब आजाते हैं बैरुनी अमामिल, बैरुनी अमामिल वो अमामिल होते हैं जो के बाहर के मुमालिक से पाकिस्तान की खार्जा पॉलिसी को मतासिर करती हैं. ठीक है? इसमें बैनु पावर्स और इसी तरह मुद्दिल पावर्स चोती है यह जो हाई पावर्स है तरकी आफ्र तरकी प्यजियर और थार्ट दुनिया तीसारी निए ठीक है अच्छे यह मुक्तलब रियास्ति नजरियात लगार्वत्लिवर्व मैं मिएं प्रकश करेंगे रियास्ति तो दो आर कम्यूस्ट का पहलाओ करते हैं वो इस्तराक्यत के साथ साथ उसके जो दूसरा कम्यूस्ट है उसमें आ जाता है सर्मायादार के साथ चीक है अच्छा जी आलमी राय जी हमारी जो opinion है, world opinion उत्र भी मुटासिर करते हैं इतहाद आलमिय इतहाद यह झा हो जाते वह भी you Lebanon को मुटासिर करते हैं और mobile यह भी हमारी थो में अमामिल टे करते हैं ये दो मेंडिय पैक्टर थे इं...? और ये तो हमें M-I-N-A-N-T, Determinants का लग्स इस्तमाल होता है, इसमें, खारजा पॉलिसी के मुतनात से मुराद वो मुझबूरियां और पबंदियां हैं, जिसके बगार खारजा पॉलिसी तश्कील नहीं पाती, ठीक, अब कौन कौन से ऐसे पबंदियां या लाजमी अनासिर हैं जिसके आपूजी में आप लोग सीटो और सेंटो लिख सकते हैं, सीटो और सेंटो देखें आप लोगों के shortọस नस में आसकते हैं, इसको में आगे-जाकर बताऊँ कि के सीटो क्या था, अच्छा पॉलिसे को बनाने वाले मक्तबा खाय फिकर के हैं कर रिखाजा को कोई लょोग बन वे खारजा पॉलिसी बनाने वाले मकतबा हाई फिकर से मुराद वो लोग या इदारे हैं जो खारजा पॉलिसी को तश्कील करते हैं नमबर वन पर है सदर हमारा जो प्रैजिडेंट है वो सदर ठीक है नमबर टू पर है प्राइम मिनिस्टर हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है तीसे नमबर पहे चीफ अफ आर्मी स्टाफ जो फोच का आर्मी स्टाफ का चीफ अफ आर्मी स्टाफ है ये तीन लोग हैं जो के खरजा पॉलिसी को तश्कील देते हैं ठीक हो गया ये शौर्ट प्षेंट बता रही हुँ मैं अग्पनी अच्छा जी उसके बाद क्याना मैं खुपिया इदारे, सियासी जमाते, प्रेशर ग्रूप्स के तोर पर काम करती है, अब कार्लिमेंट और रायामा, पब्लिक अपीनियन, ये सब जो चीजे हैं, वो खार्जा पॉलिसी को कहीं ना कहीं मुतासिर करती हुई नजर आती है, अच्छा जी अब खार्जा पॉलिसी क तीन असूल होते हैं, ये शौर्ट कर्शन में अक्सर आ जाता है, खार्जा पॉलिसी के असूल बताएं, खार्जा पॉलिसी के सिर्फ तीन ही असूल है, किसी भी किताब में इससे ज्यादा नहीं मिलेंगे, तो आप लोग इससे अपनी तरह से हैडिंग्स नहीं बना सकते ह त्मकासित का हसूल मुम्किन हो, ऐसी पॉसी होनी चाहिए, जो इस मकसद के लिए बनाए जाये, वो मकसद हासिल किया जाए, नमबर तुरी पर यह लचकदार होनी चाहिए, वग्त गुजणने के साथ जैसे के चेंजिंग दुनिया में आ रही है, तो हमारी खारजा पॉलिसी कि अंदर भी ऐसे फिलीसिबल होनी चाहिए कि खर्ज पॉलीसे वक्त के साथ सब चेंज होती हुई नजर आई ठीक है चले जी यह शॉर्ट कोर्शन से मैंने आर्ट कोर्शन बताएं उसके बाद देख लेते हैं क्योंकि यह पेपर मैं अल्लेडी दे चुक्री हूं इसलिए है इस यो इलाकाई तामुन बरायत तरक्की यह एक रीजनल ओर्गनाइजेशन है जिसको हम कहते हैं इस योगो अच्छा जी एकनोमिकल कोपरेशन और्गनाइजेशन कहते हैं I think so और इसका पुराना जो नाम था उसको आर्ट सीडी कहा जाता है दोनों एक ही और्गनाइजेशन के नाम है अच्छा जी 21 जुलाई 1964 को पाकिसान इरान और तुर्की के दिर्मियान एक मोहाइदा हुआ था जिसको लाताई ताउन बरायत तरक्की कहा जाता है Regional Corporation for Development RCDs का पुराना नाम था यह अब आप दोनों लिख लेना ठीक है सिंध तास मोहाइदा 1960 यह आया हुआ है आपके पेपर्स में पाकिस्तान और भारत के दिर्मियान नहरी पानी के तनाजा पर 19 स्तंबर 1960 को एक मोहाइदा हुआ जिसे सिंध तास का मोहाइदा कहते हैं इस मोहाइदे के तरावी बियास और सुचलूज भारत के हिस्से में चले गए और सिंध जहलम और चनाब पाकिस्तान की मलकियत करार दे दिये गए ठीक है अब आईला क्या है फॉर्ण पॉलिसी में इंटरनेशनल ला इंपोर्टेंट है बैनल अलक्वामी कानून क्या है बैनल अलक्वामी कानून उन असूलों और कवाइद का मजमूए है जो मुत्वाइद दिन रियास्तों के तर्मियान बहामी तालुकात में काबले की फोजी मौशी और नफसियाती कुवतों के मजमूएं को ताकत कहते हैं अब यह रियास्त के हावाले से था ठीक है अच्छा जी कौमी ताकत के दो अनासिर होते हैं मुझसी मनासिर होते हैं जो के बदलते रहते हैं और गयर मुझसी मनासिर होते हैं जो के हमें अपनी के मकाबले में दूसरी रियास्तों की ताकत को इस तरह तक्रीब दिया जाए कि ताकत का तवाजन काइम हो जाए और किसी भी तरफ से अमन आलम के खिलाब जारहाना कारवाई को असानी से रुका जा सके तवाजन ताकत काइम रखने के तरीके ये लोंग में आ जाता है इसको म मदाकलत करना, नमबर सेवन अदम मदाकलत, नमबर एट जंग और नमबर नाइन फासिल रियास्ते, नमबर टैन इतहाद और जवाबी इतहाद, अलाइंसेज, ग्लोबलाइजेशन क्या है, यह सवाल आता है, आपके शॉर्ट कोशन में, फॉर्न पॉलिसी और पाकिस्तान का पेपर उसमें ही शॉर्ट कोशन आ जाता है, ग्लोबलाइजेशन से मुराद, पूरी दुनिया एक आलमी माश्रा है, इस से मुराद, अब दुनिया में रियास्ती सरहदें खतम हो रही है, और पूरी दुनिया एक घर की शकल इक्तियार करती जा रही है, अब सारी दुनिया एक घर महसूस होती है ठीक है ये शोर्ट पर्शन में आपका सवाल आ सकता है अक्वामे मुताहिदा यू एन ओ अक्वामे मुताहिदा जी दुनिया में अमनो आतिशी के असूर और मुलकी के दर्मियान तस्या तल्प मसाइख हल के लिए आलमी ताथों ने एक बैनल अक्वाम दारा काइन किया जो के 24 अक्वर 1945 में काइन हुआ अच्छे जी पांच गुनियादी अराकीन है इसके जी अम्यारिका बरतानिया रूस प्रांशीन दुनिया के बड़ी ताक्ते हैं जिनके पास वीर्ट और पावर का हक मुझूद है ये पांच मुस्तकिल अराकीन है अमेरिकी सदर रोस वैलिट ने इसका नाम रखा था इसका सदर दफ्तर हेड़कॉर्टर नुई यॉर्क में है अच्छे अगला सवाल आजाता है आई सी जे बैनल अक्वामी अदालत इंसाफ अक्वाम मुतहिदा में इंसाफ रियास्तों के दर्मियां तस्फिया तलब मसाइल को हल करती है दफ्तर इसका हीग में है अच्छे एजी यू हीग हालेंड में अदालत का कॉरम कमस कम नो जजज़स पर मुझतमिन होता है फैसले के लिए जज़सों की सिर्थ राय की बनियाद पर होते हैं अगर वोट मुसा साँ चिंबान का नान है 1945 में कांपरस होई थी अमेरिका बरतानिया रोस के रूस के वज़राय खारज़ों तर दिरमियां मुसल्ला अफवाज के दिर्मियान अमेरिका के सदर रोजवेल्ट थे बरतानिया का पीम चर्चल था रूस का सदर मौर्शा स्टॉलन ने शिर्कत की थी इसमें अक्मा में मुतहिदा के क्याम का पैसला हुआ था और दूसरी कांवर्स सान फ्रांसिस्को में बुलाने की बात क हैं यह सवाल आते हैं कि अच्य जी न्युवर्ल्ड ओ उडर का प्लान अमेर्कां रीपब्लिकन पार्टी से तालुक रखने वाले क्रिस्टो फर्चन ने अपनी तक्रीर ने किया था जिसे इस और प्टियो आमेर्का ने आलमी निजाम पर दियाً सदर बुश ने फिर इसको बकाइदा मुतारिफ करवाया एक आलमी ताकत अमेरिका बन कर उबरी न्यू वर्ड ओडर ठीक है नेटो क्या है नेटो आता रहता है नेटो का मतलब है नौर्थ अट्लांटिक ट्रीटी और्गनाइजेशन 1949 में बनी थी ये एक मोहाइदा था दफ इसको प्राइज की उलट है ने इन्सानी हकोग का तसवर दिया इन्सानी हकोग से मुराद दुनिया के किसी भी कौने में बसने वाले मर्द और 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 उरत को तफ्रीज चुदा बनियादी हकोग हासिर है बनियादी हकोग इकला की हकोग और कानूनी हकोग एक लाव्ज आता होता है फॉरंट पॉलिसी के पेपर में डिप्लोमेटिक अम्यूनिटीज डिप्लोमेटिक अम्यूनिटीज से मुराद है मराद सफारतकार की जो सफारतकार होते हैं उनको कौन-कौन-कौन-सी मराद या कौन-कौन-सी फेवर दी जाती है उसके हवाले से न नमबर पूर कें यह इसका मक्सद कम्यनुजम को रोकना था उनीशो आठावन में पाकिस्तान ने इसको ज्वाइन किया था अमन बकाई बहमी की पॉलिसी किया है 1955 में अमेरिका और रूस ने अमन बकाई बहमी का पॉलिसी का अगास किया था CTBT किया है अभी किसी ग्रूप में चरह था यह CTBT किया है Comprehensive Test Band Treaty 10 सितंबर 1996 को इक्वाम मताहिदा की जनरल इसमली ने अपने इजलास में CTBT की मनजूरी दी इसका मकस्द महलिक आतिश के एडमी तजर्बात पर पबंदी आयद करना था जो कि अमन आलम के लिए खत्रा होना हो इस महाइदा पर 151 मुमालिक ने दस्तकत किये CTT के दो मकासित थे वसी पेमाने पर तबाई फैलाने वाले हत्यारों में कमी करना यह माइदा नॉन प्लेटरेशन 3T के मकासित हासिल करने के लिए मददगार साभित हुआ NPT यह आपके पेपर में आ जाएगा क्योंकि फॉरंट पॉलिसी का एक्स्टर्नल रिलेशन के यह सवाल है यह आपके जब आप रीडिंग करोगे एक्स्टर्नल रिलेशन की बुक तो महाँ पर यह लवज बार बार आ रहे होते है ठीक है अच्छा जी अपने तजर्बाद पर प्रबंदी आएद होगे जिसको कोई नुकलियाई तावणाई हासिल कर सके हर किसम के एटमी तजर्बाद पर प्रबंदी होगे CTBT का मुहाइदा एटमी हट्यारों के अदम फैलाओ का मुहाइदा है पाकिस्तान ने अभी तक इस मुहाइदे पर दस्तकत नहीं किये ठीक हो गया चलें जी अब आज़ते हैं मेरी तरफ से वीडियो बिल्कु सही चल रही है हो सकता कि आपकी तरह से नेट के इश्यूस हूँ दितान्त किया है दितान्त से मुराद कम तनाओ या कम कशीद्गी माहूल है दितान्त का लफ़ प्रांसी सी जुआन से माखूस है दूसरी जंग अजीम के बाद अमेरी बिरू हो गई इस सर्थ जंग की बदोला दुनिया में तनाओ और कशीद्गी में बेपना इजाफा हुआ सर्थ जंग की इस माहूल को कम करने के लिए अमेरीका और रूस ने अपने दिलों में कुछ नर्जमी पैदा करनी शुरू कर दी जिसको तितान्त कहा जाता है नेटो वही है आगया दुबारा से मुहाइदा तन्जीम शुमाली ओक्यानोस नौर्थ अट्लांटिक प्रिटी और्गनाजेशन 1949 में बनी थी अमेरीका ने स्टार्ट किया था इसका कम्यूनिजम को रोकने के लिए मुहाइदा वार्सा वार्सा पैक्ट नेटो के जवा में मुहाइदा हुआ था दूस और उसके मुमालिक के दिर्मियान कम्यूनिजम को वालिये थे यह 14 माइद 1905 को हुआ था 55 में हुआ था मुहाइदा वार्सा पगदाद मुहाइदा भी कहा जाता है यह नहीं सिर्फ वार्सा मुहाइदा कहा जाता है इसको अच्छा जी इस तहरीक स्वेयर यूनियन ने की थी इस मुहाइदे में तया पाया कि अगर वार्सा के रुकन मुमालिक मेंसे किसी एक पर भी हमला होगा तो उसके रुकन तमाम मुमालिक हमला तसवर किया जाएगा बटे गया था चलिए पाकिस्तान ले कि नियुक्तॹ और इंडीया के साथ तो किसी ने भी पाकिस्तान की वार्प लगी तो सभी शोड़ गया था सीटो एक ऐसा मुहाइदा था जिसमें अमेरिका रूस्ट के कम्यूनिस्ट ख्यालात और नजरिये को मुशर्की एशिया के मुमालिक में गल्बा पाने से बचाने के लिए किया था साउथ इस्ट एशिया ट्रीटी और्गनाइजेशन कहा जाता है इसको 1954 में फलपाइन के दर्व लुकुमत मनीला में रखी गई थी पाकिस्तान ने इसको जॉइन किया अच्छा जी सेंटो आ जाता है सेंटो सी एंटी ओ सेंटो इसको कहते हैं सेंट्रल ट्रीटी और्गनाइ था उदर से अब तेहरान में शिफ्ट हो गया यह सॉल्ट आता है स्ट्रेटिजिक आंज लिमिटेशन ट्रीटी यह दस साल का मुआइदा था अमेरिका और रूस के दिर्मियान होगा था न ए एम नाम नॉन अलाइमेंट मूमेंट गैर जानिबदार तहरी स्यासी हवाले से गया जानिबदारी से मुराज किसी भी मूआमले में मसले में पड़े बगवर अपने मुवादात और तहपुजात की रोशनी में पॉलिसी तक्त्रीद देना और यह दोगली पॉलिसी खियार करते हुए किसी मुलकी की हॹमायथ ना करना और ना किसी मुलकी की मुदर्श शुर्ट रियास्तान के दिनियान अफगानिस्तान रूस और की इन दिन मंचूर फॉसर रियास्ते का काम कर रही थी, salt मैंने बता दिया है, ठीक है, आप लोगों का arms control और desirements, अफवाज पर control और तक्वीब असला, तक्वीब असला से मुराद उन माधी, असलाह में कमी और इंसानी वसाइल, अफवाज पर control में कमी करना, जो तशद्दूत के लिए इस्तमाल होते हूं, ही क्या, अच्छा जी, इसके अंदर कौन-कौन से कोशिशें की गेल थी, मुहाइदा वर्सिल्स, लॉर्ड कर्सल्स की एकदामाथ, ही कानफरंस, मजलिस अक्वाम के कोशिश, तक्वीब असला की कानफरंस, जनीवा प्रोटोकॉल, मुहाइदा अंटार्केटिक, मुहाइदा फर्च समंदर, सॉल्ट मुहाइदे, पिछला कोई पेपर था, उसमें आया हुआ था, एल्टी बेटी, एल्टी बेटी क्या है, जी लिमिटेट टेस्ट बैंट प्रेटी है, अमेरिको रूस ने की, मुहाइदा क्या था, कि दोनों मुमालिक जमीर और फिजा खिलाए, में हम किसम एड्मी तजर्बा नहीं करेंगे, खला के अंदर, यह क्या है, यह शॉर्ट कॉशन्स होते हैं, जी जो भी किसी भी पेपर ना जाते होते हैं, इसलिए आप लोग यह लाजमन कर लें, M.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P ब्राउन तर्मीम, प्रिसलर तर्मीम, सिंताज मुहाइदा, सार्क, इस्यो, सीटी बीटी, सेंटो, दो तर्फात आलुकात, जर्बे अजब, नाम, एन एम नाम, बी ओपी, और प्रीडम फाइटर, यह दी पॉरन पॉलिसी ऑप पाकिस्तान की शॉर्ट क्वेशन से, जो के ल शिम्ला मुहाइदा तो असान है, शिम्ला मुहाइदा ऑफ में बाहरत के दैमें आमेर düş्शाए बहादर में हुआ था हृत्ब, शिम्ला कर मुकाम में इस मुहाइदा में दोनों मुमालिक ने अतिल्मियान इकतलापाद को, भाह मी मझाकरात औरो शनी में हल करने पर जोड गया था उन्नीस सो एकतर की जंग के बाद पाकिस्तान भारत तालुकात को मामूल पर लाने के लिए इत्फाक राये हुआ टू नेशन शूरी आप लोगों का पता दो कमी नजरीया है ठीक है अच्छा जी दो जो तरफा तालुकात कौन से होते हैं जी ग्राइब बाद 24 ब्र्यासट से मुरदो है अज़ाद और खुदमुक्तियार रियास्तों के व्राबेवर से मुझताब़िया और ब्राबरियार्गान रियास्तं मुझू जी ल्याकटन roofs 1950 में हुआ था जिसके अंदर पाकिस्तान और भारत के दिन्मियान माबैन होने वाले तनाजास से मुतलिक था इसमें एहम नकाद कौन कौन से थी जी नंबर बन पर था जमू और कश्मीर का मामला अकौन में मुताहिदा के किराज़ादों में मताबिक हल कर दिया जाए नंबर जो नहरी निजान है नहरी पानी के तक्सीम का मामला जो आईसीजी में गया था उसके सामने रख दिया जाए गुफ्तों शनीज से मसाइल हल नहीं होते जंग भी नहीं हो सकती यह थोड़ा बहुत था अहां जी मुनजला एक और ब्राउन तर्मीम के हावाले से भी मैं बात इंटन के ने ब्राउन तर्मीन पर दस्तकत की थे जिसके तहट पाकिस्तान के लिए फोजी एक्तिसादी इंदाद की रहां मार हो गए थी इस जमन में पाकिस्तान ने इस तर्मीम की खैरमगदम क्या था 1998 को पाकिस्तान अमेरिकी कांग्रस ने पाकिस्तान को कि एफ शिक्स्टीन त्यारे एफ शिक्स्टीन त्यारे ना देने की सिल्सले में रकम वापिस करने की हुमायत की थी यह ब्राउन तर्मीम थी इसको ब्राउन ब्राउन प्रिसलर भी कहा जागता है ठीक है अच्छा जी और प्रिसलर तर्मीम भी आई हुई है जी एक जनवरी 1992 में प्रिसलर तर्मीम के खालिक और मोहरिक प्रिसलर ने अमेर्की और बेरुनी अंदाद के कानून में तर्मीम करवाई थी जिसके तर्मीम में पाकिस्तान की हर किसम की अंदाद रोक ले जाए इस तर्मी में पाकिस्तान को एटमी हतियारों के फैलाओं को रोकने के लिए कहा गया था यह फॉरन पॉलिसी में इंपॉर्टन्ट लव्ज थे जो मैंने आपको इंटर्ड्यूस करवा दियें अधर्वाइस आपको फॉरन पॉलिसी और पाकिस्तान समझ नहीं आएगा क्योंकि फॉरन पॉलिसी और पाकिस्तान पाकिस्तान के जो खार्जा पॉलिसी के अंदर यही चंद एहम बाकिया थे जो के मैंने आप लोगों को शॉर्ट कर्शन जो भी आते थे वह मैंने आप लोगों को बता दिये ठीक है अच्छा जी एक मिनट मैंना थोड़े मेसेजिस देख लूँ फिर हम नेक्स्ट पे चलते हैं मैम जी ओके स्टार्टिंग देख लेते हैं कोई बात पूछी थी मेरा किसी ने वालेकुम स्लाम थैंक्यू मैम ग्रेट और बिनिफिशियल थैंक्यू बहुत अच्छा समझा र आख ठीज था जी एक सथे दो यह यह एंट कं टेंप्रेटी मुस्लिम वर्ड में यह लवज आया वा था गॉल्फ कोप्रेशन कॉंशल हिए था जी सी गॉल्फ को प्रेश्ट और परेशन कॉंशल था यह थी जी सी का इनतहाई बहुत चिंदा पर आया कहना कि यह जो रिसर अगर आप रिसर्च रखना चाहते हैं तो रिसर्च रख लें यह पेपर मार्च्स भी दे जाता है और इसली समझ भी आ जाता है अच्छा जी लोंग वीडियो बना देती हूं हाई शेबास काम्याब तालीम जी आप सब को मैसेजिस कर रही हो हावर यू अच्छा जी अच्छा जी तो बहुत अच्छा जी तो बहुत अच्छी लग रही है थैंक यू ओ बस कर दे भाई थैंक यू अच्छा जी चले जी यह तो थे हमारे शॉर्ट कर्शन चो के पॉसिबल हैं आपके पेपर में आजएं क्योंकि मेरे पास फॉरण पॉलिसी आप पाकिस्तान की जी बुक तो नहीं है एक आइडिया था मैंने आप लोगों का इस लेब पाकिस्तान अशरम पाकिस्तान के बास मैं क्या करूं जितना मरण इस पढ़लो फिर भी मुझे नहीं आता यह प्र अच्छी फोरॉंपने पॉलिसीओ पाकिस्ट के सवाल सुनलेई पहला सवाल इसमें कोई भी आस था पाकिस्तान की खार्जा पॉलिसी के बुनियादी अनासिर बियान करें और इसके इज़ा भी बियान करें अच्छा जी खार्जा पॉलिसी की इसमें सबसे पहले आपने तारीफ लिखनी है खार्जा पॉलिसी के बुनियादी अनासिर बुनियादी अनासिर जोने के खार्जा policy का تصور ناممکین है नमबर वन पर है नजरीय एस्लाम आपको पता है कि पाकिस्तान एक नजरीय दियरी में पर माज़ार वग्युद में आया था पाकिस्तान दुनिया का वाहिद म Bye माशिय ऑफधात का Parliament के पर स्यास्अ सकता हर मुल्की की खार्जा पॉलिसी का अबलीन मक्सद मौाश्य मफदात का तहफोज है नमबर फ्री पर है दो तरफा तालू का देखे मोई दो तरफा तालू का आ गें इस शॉट कर्शन में भी आया हुआ कि आप और में गौनाम को रहे जलिएंट स्ऽार्चा की अधिया जादार्डियातीट पर किसी सुपरपावर का हाश्य बड़़ दार बनने का सक्त मुखावलिक है हक्ते के साथ देट रहें मिलिक के साथ दोस्ता ना है संधिय का मुझालम्न कि पाउप कि तक्वीफ असलाह यह शॉर्ट क्वेशन में आया हुआ था तक्वीफ असलाह तो यह देखे दुबारा इसका यह हिस्सा है पाकिसान की खार्जा पॉलीसी का हिस्सा है तक्वीफ असलाह को कम कर देना आलमी अमने पीस अक्वामे मुताइदा से तावु नहीं नमबर नाइन पर नमबर टैन पर है देश्चत गर्दी को अखात्मा करना यह दस पेपर था दस दस अंसर थे जिसकी वजह से पाकिस्तान की खार्जा पॉलीसी बनती है हाँ जी नौब वाइस यह मैं ना जो लास्ट फेपर खतम हो जाएंगे ना यह मतलब वो एंड हो जाएगा हमारे पर का रांट ऑउन्ड फेपर का एंड 23 के बाद हो रहा कि तो उसके बाद बहुत देर के बाद पर आने डिसंबर में जाकि यानिकर बहुत गयाप है तो यह जो टूस्टे के बाद के जो डेस होंगे न मैं उसमें लाज्ट पेपर का सारा रीवीव करूंगे फर्स्ट पेपर से स्टाट होके आठ दस पेपर जितने में मेरे पास आए हैं बच्चों के गुरुक से उनके सबके मैं रीवीव दूँगी सब्सक्राइब लिखाब निए ताके नेक्स परदर जो 2022 में पेपर देने वाले हुनको 2021 की सारी वीडियो मिल जाएं चले जी दूसरा सवाल जी पाकिसान की खर्जा पुलिसी बनाने वाले मक्तबा हाई फिकर यह मैं आप लोगों को बता चुकी थी इंतिजामी तो कौन कहते हैं सदर वजीर आजम कीप आफ आर्मी स्टाफ यह मैं बता चुकी हूँ पाकिसान की खर्जा पुलिसी के अमामिल बियान करें अब अमामिल मैं बता चुकी थी एक होते हैं अंदरूनी अमामिल एक होते हैं बैरूनी अमामिल वो अमामिल होते हैं जो के पाकिसान के अंदर जो रहते हुए पाकिसान की खार्जा पोलीसिय को मतासित करते हैं इसके अंदर है size size से मुराद किसी रियासत का रख़बा और अबादी है ठीक है रख़ब अबादी किसी रियासत की खार्जा पोलीसिय में बहुत जानियत रखते हैं नमबर टू पर है जुग्राफियाई अंसर, जब कोई रियासत अपनी खार्जा पॉलिसी के असूल मुरत्प करती है तो उसे पस्ते मंदर में उसकी तारीखी, समाजी, माशी, जुग्राफियाई, कौमी और नफस्याती हखीकते होगी हैं, ठीक है, नमबर टू पर, और और कौमी मफादात के ताहफूस के लिए फोजी कुष्ट की एहमियत कोई धकी चुपी बात ही है, लेकिन फोजी कुष्ट दारों मिदार फोज की तदाज पर नहीं बलके फोजी ट्रेनिंग के मियार, जंग करने की सलाहियत, जंग करने के लिए त्यारी और हमला करने की सल पर भी होती है ठीक है सकाफत और तारीक किसी रियासत की सकाफती और तारीक रवायत उस रियासत की खार्जा पॉलीशी पर गहरा असर डालती है इक्तिसादी तरक्षी किसी मुलक की इक्तिसादी तरक्षी उस मुलके के खार्जा पॉलीशी का एहम अंसर समझी जाती है और ल प्राम करके दुर्स फैसला करने में मामन साबित होता है ठीक है यह थे अंदरुनी अवामिल अब बैरुनी अवामिल को देख लेते हैं इसे पहले के नेट जा और यहां की वीडियो बंदों तो मैं इसको थोड़ा सा लोंग पे जाने के वजाए शौर्ट पर लेकर जा रही ह हैं वही मैंने ताकत कर बता कि आप लोगों को बैरुनी बैरुनी बैरुन अब वाम तंजीम है दूसरी रियास्तों का रद्यामल है इताहदात है और आलमी राय आमा है यह से बैरुनी अवामिल यह जो आवामिल तो लाजमन आएंगा पाकिस्तान के खार्जा पॉलिशी के पॉलिशी में इतदा हुए हुए है जनरल प्रवेज मुशरख सक पाकिस्तान की खार्जा पॉलिशी का जाइजा ले अब यह तो नहीं पढ़कर सुना सकती इतना बड़ा किसे सारी आएगे हुए हुए है यह क्या है ऐसे सब्सक्राइब के लिए कreptar काली का मसला करें लास्ट पेपर में भी यह सवाल आया हुआ था लीए समींस का मसला मुएधा जीटो क्या है मुएधा शीटो आ गया देख लें कौन से दोर में हुआ है मुएधा शीटो मुहम्मद अली बॉगरा जुस्वक्त वजीर आजम से मुहाइदा सीटू हुआ है यह जो छोटे-चोटे लव्ज पतायता ना शौट कॉर्शन त्यूकि यह फॉरन पॉलिसी के दर्मियान में कहीं ना कहीं लाइफ में पाकिस्तान की लाइफ में यह वाक्यात होते रहे हैं यूब खान के दोर की खार्जा पॉलिसी इसे वहाले से बहुत इंपोर्टेंट है कि इसमें बहुत जादा स्टैक्स उठाई गया थे खार्जा पॉलिसी को इंप्रूब करने के लिए मेजर जनरल सकंदर मिर्जा 6 अक्तूबर 1905 से 22 मार्च 1956 सा पाकिस्तान के गवशनर जन करते रहे इस सिर्वार पाकिस्तान का दॉस्तूर बना लिया था जिस जो के 23 मार्च ID Christmas को पर्पा क्स्तान का नाम इस्वामी आपवि पाकिस्तान अपने अहदेव पर फ्वाइज रे अच्छा जी इनकी देख लेते हैं जी बतौरे वजीरियादम सिर्फ चार दिन इन्होंने काम किया था जनरल मुहमध रयूप खान के दोर की खार्ज़ पॉलिसी का जाइजा लेने अर्सीडी में शमूलियत खी थी आर्सीडी बहुत इंपोर्टन है आर्सीडी मैं बताई थी आप लोगों को जिसको इसीओ भी क्याँते हैं इसका न्यू नाम इसीओ है पुराना नाम आर्सीडी ह दूसरा इसका जो एहन काम हुआ था उस दोर में सिंध तास का मुहाइदा हुआ था जो के शॉर्ट पॉर्शन में मैं आल्रेडी बिता चुकी हूँ तीसरे नमबर पर जो इसका ठीक है और इलाने ताशकंद हुआ था यह वह इंपॉर्टन चीजे थी जो मैं आप लोगों को अल्रेडी बता चुकी हूँ या सदर अजूब खान के दोर के थी और बहुत इंपॉर्टन यह रहा है दूसरा जो एहद पॉर्ण पॉलिसी का बहुत इंपॉर्टन है वह है यानि के यकीन माने कि उसके दोर का मैं यह आई लग इसलिए बोला है कि मैं पिछला साल हो गया और अब तक मतब यह सवाल को मेरी जिंदगी में कोई 10-20-12 आ चुका है जुलिफकार अली भुट्टो का जुलिफकार अली भुट्टो का एहद की खर्जा पॉलिसी देख लो इसलामाइजेशन का पीरिट देख लो कि इसलामाइजेशन के हावाले से भी बहुत ज़्यादा का था लाज्ट टाइम भी वह वह पढ़ा रही थी तो यह इंसान था जिसके दोर की जो खर्जा पॉलिसी इंतहाई इंपोर्टेंट है इस पे सवाल इतनी ज़्यादा रपी जो चुके हैं कि आप लोगों को तो इसको अच्छे से कर लेना चाहिए अच्छे जी जुलिटकार अली बुट्टो का दोर देख लेते हैं यह यह दोर में होने वाले आम इंतकाबाद में मगर भी पाकिस्तान में पाकिस्तान फिपल पार्टी ने नुमाया कामिया भी हासि अच्छे जी जुलिटकार अली बुट्टो बने के थे ठीक है शोड़ दो इसको यह आप लोग कर लेना खुदी पाकिस्तान के वजीर आजब रहे थे ठीक है कि 70 में 70 तक रहे थे के लावा उन्होंने इशाही मुमालिक, अफ्रिक्या, लातानी मुमालिक से वगरा के साथ मुश्रका मुपादात की बनियाद पर बहुत ज़्यादा तालुकात काई किये थे बैनलक्वामी अमन और सलामती को प्रोग दिया था, तमाम कौमों के दिर्मियान दोस्ताना तालुकात पैदा किये थे और जो बैनलक्वामी तनाज़ा था उसको पूरामन तरीके से हल करने के लिए उन्होंने कहा था, जुलिदकार अली भुटो की ये फॉर्ण पॉलिजी बहुत जादा इंपोर्टन्ट है, इन्होंने चीन कफ दोरा किया था, नैंती सेंटी टू में और ग्यारा करोड डॉलर के जो कर्जे थे, वो पाकिस्तान के माफ करवा दिये थे, अच्छा जी स्वैथ निंके साथ, यूएससर के साथ भी जो पाकिसान के दालुकाते वो अ बहुत इंपोर्टन्ट मोहीदा हुआ है, 1972 का मोहीदा देली भी भुतो के दोर में हुआ है, बंगलाडेश की मंदोरी भी भुतो के दोर में हुआ है, और इस्लामिय मुमाली के सरभढ़ाई की कान्फरेंस जो पाकिस्तान में हुई थी, इसलामree Reds में तक्रीर भी बुतो बड़ी तालुकात रियास्तों के साथ तालुकात बहाल किये थे अमेरिकी इम्दाद पर नहसार करने की पॉलिसी तर कर दी थे उन्होंने अमेरिका से कहा था कि हम और इम्दाद वसूल नहीं करेंगे आपसे ठीक है बुट्टो के दोर में पाकिस्तान का जुकाओ कि इंतहाई इंपॉर्टेंट ता कि फॉरन पॉलिसियों यह लाजमान कर लें यूझ चल्रेंट का दोर कर लें यह तो ऑन पॉस्तान की फोर्रही सब्सक्राइब बात करते तो तब यह बहुत ज़यादा इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान की खार्जा पॉलिसी के अग्राज मकासिद जी सवाल है पाकिस्तान के अग्राज मकासिद नजरिया पाकिस्तान को यह तो यह वारा पंदरा लिखे होगा है यहां पर तो ठीक है आप यह लिख लें खार्जा पाकिस्तान के अग्राज मकासिद 1947 से 1953 में पाकिस्तान की घर्जा पॉलिसी बियान करें ये सवाल है जी 1903 से 1953 था कौन था वहीं कहले तो काईद आजम थे दूसरे नमबर पे लियाकत अली खान का दोर था फिर नाजम अलदीन का दोर था फिर मुहमद अली बोगरा का दोर था फिर इसमाईल चंदर आया था मिस्टर हुसाइन शेही सरवर्दी आया थे और फिरोस खान नून आया थ यह चार-पांच लोग आये था जिए जहने फौन पॉलीशी की थी इसको छोड़ दें क्योंकि यह नहीं है अएक जो सवाल पाकिसान के खार्चा पॉलीशी के बनियादी असूल कौन से है जी बनियादी असूल इसने आठ यहां पर पकिसान के बनियादी खार्चा पेपर में आयो हुआ है रिदा बच्चे कि सोच में बैठी हो Suzuki aBro अब्योकान का पैपर हो गया है यह आट पॉरण पाकिसान के ट्वंटी थी को मंडे को पेपर है यह न्यूज वालों का फोरण पॉरण पाकिस्ट पाकिसान है और बच्चों का पेपर डो एक्टनल रिलेशन पाकिस्ट आने है जहां तक मेरे स्टूड़न से मुझे खती है या जस है MID मुझे के इस तो अगालें स्थयर णीया झोलइश्रू और बार्तानिया की नैंश्र दलड लेते हैं पाकिसानों बरतानिया के जा जो तालू का 9 १ن अब website US bu तो आप उपर-उपर से लिक सकते हूं लेकिन जब external ratios आप पाकिसान की बात करेंगे तो सारे वो तालुगात लिखेंगे जो 1947 से लेकर तिल नाउ अब तक है तो सारी वो डिटेल लिखने पड़ती है हर मुल्क की पाकिसान इरान की पाकिसान इराग की पाकिसान बर्दानिया की पाकिसान अमेरिका की पाकिसान चाइना की यह सारी जो कंट्रीज हैं जिनके मैं नाम ले रहे हूं इनका नाइंटी फॉर्टीन से लेकर अब सका तिल लोगों को करना पड़ेगा अधर्वाइस यह रिलेशन्शिप नहीं होगे क्योंके रिलेशन आइटी 47 में ही स्टार्ट हो गए थे नंबर वन पर दी पाकिस्तान और बरतानिया का देख लेते हैं पाकिस्तान और बरतानिया तालुकात में एहम वाकियात कोंकों से हुए है लाड माउंट बेटन ने पाकिस्तान के लिए नेक वाशाद की थी 14 गस 1947 के मौके पर दोलत मुश्तरका में पाकिस्तान शमूलियत एक तो यह पाकिस्तान में जी पाकिस्तान ने इसकी रुखनियत कबूल कर ली थी लेकिन जुल्प का रली बुटो ने अलग हो गया था नहर सवेज का मसला देख लें दुबारा आ गया है नहर सवेज मिसर का एक दरिया का नाम है जिसमें से बैनों लक्मामी तो और पर जहाज औ गुजरकाल के लिए बंद कर दी तो फ्रांस इसराइल और बरतानियाने नहर ठीसर के गिदा कर दे को । अगर हकूमत में मिसर के खिलाब जहराना करवाई बंद ना की तो पाकिस्तान दौलत मुश्टरका से अलादा हो जाएगा ये था नेहट स्वेज का मसला ठीक है ये शौट कॉर्शन में आ जाता होता है बरतानिया वजीर आजम बरतानिया का दोरे पाकिस्तान जी कौन आया थ था मलका बरतानिया आई थी पाकिस्तान में नाइंटे सिक्स्टी वन में मलका लीजीबत आई थी पाकिस्तान के दोरे पर बरतानिया से असूल कर्द भी मिलता रहा है हमें अमदाद भी मिलती रही है अच्छा जी तनाज़ा एक रन कुछ का रन कुछ तनाज़ा है एक उसम के माबैन शुरू नहीं से तनाजे का शिकार रही है उन्नी सो उन्चास में भारत ने दावा किया था कि रन कुछ भारत का हिस्सा है लेकिन पाकिस्तान उस पर हक जमाता है उन्नी सो पैसेट में भारत ने इस इस इलाके में वाकिया डंग की पाकिस्तान के पर हमला कर दिया ल के दर्मियान में सुला कराने के बड़ी कोशिच की लेकिन नहीं हुआ ठीक है उसके क्या हुआ कि उनीस से पैसाट की जंग होगी पाकिस्तान और भारत की और पाकिस्तान की जंग जो 17 दिन तक जारी रही थी सेंटों का सेंटों में हम दस्तकत कर चुकेता तो उसमें यह था क अगर कोई प्रीक पर कोई भी मुल्क जंग करेगा तो हम उसका मिलका मुकाबला करेंगे लेकिन पाकिस्तान की हल्प किसी नहीं की थी किसी नहीं हल्प नहीं की थी जिसकी वजह से क्या हुआ था कि जुलबकार अली बुट्टो ने पाकिस्तान को अलाइदा कर दिया था तीके ये दो अलग-लग नहीं ततर बार्त रोजिव वजीया दोरह पाकिसटान। पारत्रह AG Beyond की इस नहmeulates नहीं की लिदॉट है कि यह स्लिए जह के दोनों जंगों में रहा देख लेते हैं वजीर यादम का तो नाइंटी एटी वन तक ही पहुंचेंगे दोरे लिए कितना लेंथी है बस दिर्या से पाकिसान का दुबारा दोरा हुआ गया पाकिसान की खार्जा पोलिसी कुछ भी नहीं है बरतानिया के तालुकात बहुत है नाइंट दोहजार एक तक लेके जाएं तो इसमें बहुत कुछ हुआ था यह आप लोग खुद पढ़ लेना जुलुफकार अली भुट्टो के पाकिसान की खार्जा पोलिसी पर नोट लिके इंताहाई है खार्जा पोलिसी के इसके मैं पॉइंट बताने लगी हुआ जुलिफकार अली बुट्टों के गैस जानिव दागिया थी, नमबर वन दो तरफा तालुकार थी, नमबर फिरी पर इतहादी आलम था, नमबर चार पर कम्मिनिस्ट ब्लॉक से दोस्ती की थी, नमबर पांस पर उन्होंने एट्मी पॉलिसी बनाई थी, नमबर शिक्स पर त पर इनियन को कर लेना, भारत और पाकिसान के तालुकात का जाहिजा लेना जी, क्योंकि यह जाहिजा लेना इसी ही ज़रूरी है, नमबर वन पर इतदाई हालात है, जी बॉर्डर से जो लडाईयां हुई है, उसके इलावा क्यामे पाकिसान से मन्फी तालुकात काइन हैं, लेकिन फिर भी कुछ ना हुआ, सर जी पॉल कर लें, अच्छा जी इसके साथ साथ देख लेते हैं, ति जी असुफार्ती तालुकात हैं, जराय आमदर रफ्त हैं, सियाचीन ग्लेशर का भी मसला है, सियाचीन ग्लेशर पाड़ी मकाम है, जो दारूल हुमत मक्भूज कश्मीर से सिर्फ 250 किलोमेटर के फासले पर है, भारत इस इस इलाके पर भी पोजी सरगर्मिया चुरू कर रखी हैं, ठीक है, एटमी तनस्बात पर हमला ना करने का मुहाइदा हुआ है, कश्मीर में तश्वीशनाक सुरेदेहाल है, पाकिस्तान में हलाद संगीन है, अच् सिंतास का मुहाइदा शौट और लॉंग में भी आता तो आप लोग इसको लिख लेना, 1965 की जंग भी लिखनी है, इसमें 1971 की जंग भी लिखनी है, भारत के आडमी धमाके भी लिखनी है, और पाकिस्तान के आडमी धमाके भी लिखनी है, क्योंकि पाकिस्तान और भारत के आ तो आप लोगों को पता होना चाहिए मसला कश्मीर देख लेना लाजमान पाकिसान और बारत के दिनम्यान मज़ेत इतना अच्छा जी सवाल है जी अफगानिस्तान पर रुसी कब्जा और पाकिसान के खार्जा पोलिसी यानि के जब रश्या ने इंवेड किया था अफगानि साइब से बड़ी मज़े की बात यह है कि वह जो यह पानी का घरम पानी जो हमारा क्राची है हमारा क्राची का जो यह साहिल समंदर हों और तक महुंचना चाहता था वह तो गर रश्या तो सारा बरक से ठका हुआ है लेकिन उसको हमारे पास आने के लिए दिम्यान में से अफगानिस्तान से गुजर के जाना पड़ता था उसने कहा कि अगर मैं अफगानिस्तान पर कब्जा कर लेता हूँ तो पाकिस्तान तक अराम से मैं पहुंच जाओंगा कि मुझे इतना लंबर रूप नहीं करना पड़ेगा उसने क्या किया रात और रात अफगानिस्तान के अंदर अपनी फोजें दाकिल कर दी अब रात और रात हुई है किस्यों को खबर अगले दिन बात जब नीडिया में ये न्यूज आई है दो तिन दिन बात जैसे दुनिय कि खबर पहुंची है तो जी अमेरिका ने अपनी फोजें भेजी अब एक्टॉल सुचेशन बताने लगी हूँ ये बाद में देख लेते हैं अब अमेरिका तो रास्ता चाहिए था अफगानिस्तान में जाने के लिए ठीक हैं सीधी सी बात है जो मैंने आज तक पढ़ाया हूँ मुझे नहीं लगता कि मेरा मैंने जो पढ़ा है कुछ गलत ही पढ़ा होगा लेकिन मैं यह बताने लगी हूँ कि मसला अफगानिस्तान क्या था तो अफगानिस्तान इस वक्रेंट में चल रहा है अगर हिस्ट्री से उठाके करना पड़ेंगा तो ऑपिस के छोटे- पावर थी उस वक्रेंट अमेरिका ने अफगानिस्तान से रश्या को निकालने के लिए क्योंकि अमेरिकों को नजर आ रहा था कि अगर अगर रश्या ने अफगानिस्तान पर कब्सा कर लिया ना तो मैं तो गया क्योंकि दुनिया में उन्हों से कम्यूनिजम रोकना था ठ यह एक रियालिटी है कि पाकिसान ने रास्ता पुर्वाइड किया था अमेर्का को अफगानिस्तान जाने के लिए अमेर्का चला गया उसके अंदर अब इसके अंदर दो इंसिडेंट बड़े इंपोर्टेंट है जिसमें शॉर्ट कोशन आते यूटू इंसिडेंट यूटू के नाम से एक जहाज पकड़ा था लेकिन कहां पकड़ा था जी वो पाकिसान की जो सरद है या पिशाबर का इलागा महां से पकड़ा था उसके अंदर जी वो पाकिसान के पास से उड़ा था तो इसलिए पाकिसान के अंदर वो इंसिडेंट हुआ है यूटू का जिसमें पाकिसान guilty feel हुई है, पाकिसान यानि कि मुझरिम करार दिया गया है, पाकिसान एक neutral country है, पाकिसान एक policy बना रहा है, यह हम किसी भी जंग में किसी की भी help ने ही करेंगे, लेकिन फिर उसने अमेरिका की help जिसकी वज़ा से आहलमी दुनिया के सामने पाकिसान एक guilty feel यह उसक्राइब ने मुझे निकल गया, निकलते वहां तो निकलते तो टुकड़े हो गया, USSR वन गया, रूस बन गया अब उसमें से जो मुस्लिम रियास्ते हैं अजबक्तान, आजरबाइजान ये जो जितने भी जान वाले नाम के साथ रियास्ते हैं वो रश्या से अलग ह है ठीक है अब 1991 से लेकर 2021 तक कौन था उदर अफगानिस्तान में सिर्फ दोई बंदे थे अमेरिका था यह तालबान थे अब तालबान को ने जी तालबान के अवाले से भी सवाल आ जाते तालबान जो पिशावर से लोग उस वक्त जहाद करने के लिए गए थे हम जहाद करने कि हमें जहाद पर इतना ज़ादा चला करता था बच्चों को उठा उठा कर लेकर जा आज अब जहाद के लिए जंग लढने जा रहे हैं हमें अफगानिस्तान में तो यहां से जो जितने भी लोग अफगानिस्तान में मूव किये जाहिरी बात है अब 1998 से लेके अब तक जाहिरी बात है वो जवान हुए है उन्होंने वहाँ शादिये किये हैं वहारच बस गए है तो यही वो बच्चे थे जो पाकिसान से मूव करके वहाँ गए हैं तो यही तालबान है कहा जाता है कि वाल्टी वाली बात करती है जो कि बुक्स में लिखी हुई है मैंने नहीं कि इश्टियाक एमद की बुक्स लिखी हुई है अच्छा जी चले बात कर लेते हैं अच्छा रूसी फोज को रोकना सबसे पहले नमबर पता आलमी हमायत का हसूल क्योंकि पाकिसान ने खार्जा सूल है नमबर पाई पर रूसी फोजों का अंखला यानि के रूसी फोज को निकाल देना अफगानिस्तान में अमन काइन करवाना और अफगान मुझाहिरीन की वापसी अब यह जो अफगानिस्तान से लोग आए हुए जिसको हम पठान कहते हैं पिशावर में बहुत सारे लेकर आपका अफगान नजर आते हैं वहीं आ जाते हैं आखी हिए झाइन ऑर पाकिसान के तालूक आत की तरफ चाइना और पाकिस्टान की कि तरफ और औरvida सैने सब्स्रीं अन्ठी सवाब है सुन्ले आइं 1965 से लेकर आपका पाकिस्तान भारत के दिर्मियान तालुकात चीन का तारूफ लिखेंगे आप चीन के साथ सफारती तालुकात का एगाज हुआ है जी 1949 में हुआ है 1949 में चीन अजाद हुआ था और 1950 में सफारत खाने कॉल दिये गए थे दोनों मालिक्स में अच्छी इसthing Council में चीन की नशीष्ट का मसला हुआ था तो पाकिSTानने उनकी खमे यस ब Sawya पा मुद गया थीनिवी कॉरिया के धिर्मियान में जंग हुए थी जिसके अंदर पाकिस्तानने किसका एधिया था जी पाकि tidak बूच्झान का सेटों वही दुबारा आगे हैं वि कांफेरंस आ गई है बुट्टो का दो रहें चीन हुआ है जनरल ज्याल हग साथ का दोरा एंगत आ पर किसान थीजिए हुआ lush उड़ा विंद्व में और एंगता हुआ है और गरचि सिंगा तरहां जाते हैं माष्ची और सनय तरक्वी पाकिस्तान की तरक्वी में खेंग नंबर वन पर एक कुछगवार और दोस्तान तरोक आणू है तारिकी जाएजाल जाएं तो सफार्थी तरोकार गाज हुए गवादर रिपोर्ट गवादर रिपोर्ट का की तामीर सबसे जो इस वक्त करन्ट सिच्वेशन में देखा जाए ना गवादर पॉर्ट की तामीर हुई है जे एक थंडर त्यारों की त्यारी हुई है चश्मा नूकलर प्रांट तू हुआ है नूकलर रियक्टर जोके फरामी हुई है देहस्त गर्दी के खिलाव जंग मेंमायत प्रांट की है तो वनाए गुरान में मदद करने का एलान किया था चीन ने जो के पाकिसान और चीन के तरमयान में एरान के साथ एक pipeline भी हुई थी start है बारत के खिलाब चीन ने हमेश्या पाकिसान की ओर चीर शेल सी पेकश तुई पाकिसान वह रौह के हैं पूरी दुनिया में जो को फरी टेक्स तुझारत करता हैं चीन के साथ ठीक है है अच्छा जिए इकतिसादी रहधारी मनसुबा較 जिसे सीप्वा का जाता है चाइना पाकिसान एकनोमिक कॉरिडोर का आगाज हुआ है ठीक है पाकिसान चीं सेरदी मुएदा पाकिसान को असलाह की फरामी की थी चीन ने 1971 में की जंग में चीन्ने पाकिसान की मदद की थी दुपाई शौब में कोफ़ालत करने के लिए चीन ने पाकिस्तान की हमेशा से मदद किया अफगानिस्तान मसले पर भी बरपूर हमायत किया पाकिस्तान के साथ मिलके और भारत के खिलाब भी हमेशा हमायत की पाकिस्तान की चीन ने पाकिसान और अमेरका में बिलकुल नहीं पड़ूँ गी तुकर मैंने सारी जिन्दगी में कभी नहीं याद किया और ना ही मैंने अब रीडिंग की है मशर्की वस्ता के साथ पाकिसान की क्या तालुकात पाकिसान का किर्दार लिखे मशर्की वस्ता के मुमालिक कौन कौन से थी जी सबसे पहले मुश्रकी वस्ता की रियासत में मस्कत, उमान, बोहरान, क्वेट, मुताहिदा, अबर, अरब, अमारा, चामिल हैं इनी रियासतों में तेल की पैदावारी सिलाहियतें बहुत ज्यादा होते हैं जिनमें पाकिसान अपनी जुरूरत पूरी करता हैं पाकिसान उनी रियासतों में अपने माहरीन बिजवाता है जबके उनी रियासतों में पाकिसान में मुश्तरका बैनकारी, आयल रिपांडी और के कारखाने लगाने में बहुत ज्यादा तावुन किया था, इन खलीजी रियासतों में काम करने वाले पाकिसानियों ने आज तक कसी रि पाकिस्तान को बेजा है जिससे पाकिस्तान की वह इश्यत मजबूत हुई है लाहूर में दो सो भिस्तर का शेक जाइद हस्पताल जामे पंजाब प्यू में इस्लामिक सेंटर रहमियार खान में हवाई अड़ा मुताहिदा अरब इमारात के सदर शेक जाइद बिन सुल्तान मिहान ने बनवाया है ऐसे बाकि आप लोग खूद कर लेना मुस्तर मुस्लिम मुस्लिम उम्मा के इतहाद में इस्तान का किर्दार की कहिए यह यह भी आ सकता है यह मेरे वाले पेपर में आया हुआ था सवाल क्तान और रॉष्या पाकिसान और इनांत मैं अमेरिका मैंने कभी नहीं है इतनना ने मिल कर बनाई थी इसमें इसके मकासिद लिखते हैं इसके अंदर इसके वो लिख दें देखो बार बार आ रहा है जुलिफकार अली बुट्टो का ग्यार वबस्ता तरीक का दोर 96-98-27 तक पकिसान की खार्दय पॉलिशी के इख़ामाद से अलाइज़गी से एलाइज़गी से एक ग्यार एक यहता है दोर याद रखोना उस ने सारे चीज़ों से एक्तियार की थी पहले फिर बाद में वो挑Ooh मुए दा सेंतो भी कहा जाता है मैं आल्रेड़ी बिता चुकी हूर त自己 पना चुकी हो पाकिस्तान और वस्ती अश्या जी वहीं नीस سबक में में रूश टुक्री टुक्री ओगा था जिसके वज़से मुस्लिम डियास्तिय बनी थी जिसके उजबिकस्तान तुर्क्मेनिस्तान चागिस्तान अजबर्जाइब, आजबाइजान, यह मेरा बाइजान है, आजबाइजान और काजस्तान, कर्गस्तान, लाइस्टान इतनी मुश्किल थी, छे मुस्मिम ट्यास्ते अलग हुई थी, इनके साथ पाकिस्तान के कैसे तालुब आते हैं, यह लिखना है, बसला अफगानिस्तान OIC, OIC में पाकिस्तान का किर्दार, OIC में पाकिस्तान का किर्दार देख लेते हैं, OIC में का तंजीम करना है, 69 में बनी थी यह जी, ठीक है, इस्लामी कॉन्फरेंस थी, इतहाद आलम-इस्लाम, आलम-इस्लाम के मसाइल का हल, अर्गों की गैर मश्रूत से हमायत, बहमी तावुन और तिजारत को फ्रोग देना, मगर्बी यलगार का मकाबला करना, बहमी तरक्टिय और कुशाली, अंग्मी मदद और हमायत, भी यह खतम हो गया, और आखरी मसला कश्मीर है, मसला कश्मीर क करके कोशिशे, मसला प्लीक यह कोशिशे, मसला आफ पलेस्तीन, सार अकमी मदद करतें का करदार जी, पॉइंट बता दू, बैसला फोलेस्तीन और पाकिसान, इंडॉनेश्या के अजारी का मसला, लीबिए, मसला अफगानिस्तसान, आफ पाकिसान, कानो में आँम्मन के किय का मसला रोखोड़ेश्या की नसल प्रस्तिय हकूमत का खात्मा जंबावे से अजादी मिली थी मुझे नहीं मालूम मैं फर्स टाइम इसका नाम दे गए हूं जम्मू एंड कश्मीर नहर सवेस का मसला भारती एडमीन दमागा और जुनूबी एशिया पाकिसान के मौमी मुतम इरान-पाकिसान न्यू वर्ल्ड ओडन न्यू वर्ल्ड ओडन मैंने बता दिया जी इस्यों चले जी खतम हो गया तीन ही यह यह तो था पाकिसान हमारा कंप्लीट हो गया यह मैंने खतम कर दिया शुकर आल अच्छा जी बात कर लेते हैं और यह कौन है एडी यू आइन एस टी आर यू सी टी ओ आर खबरदार जो इस पेपर का नाम मेरे सामने लिया Muslim World Dynamics and Issues यह कहीं मानो इतना मुश्किल यह पेपर है इतना मुश्किल पेपर है इतना मुश्किल पेपर है आज का पेपर देखके ना कसम से मेरा दिल कर रहा है कि जो जो यह पेपर रखते है और उसके बाद मुझे कहता है कि मैं इसमें हल्प कर दें तो मैं उसका गलाद कि आपको कौन कहता है इतने मुश्किल पेपर रखो एजी पेपर है आप कौन सा मुस्लिम वर्ट के आपने क्या करना है आप कोई ऑप्शनल ऐसा रखो जो आपके नेक्स लाइफ में काम आए इन तहाई मुश्किल पेपर है मुस्लिम वर्ट डाइनमिक्स एंड हो गई और मैं मैंने ना मना कर दिया कि खबरदर जो किसी ने मुझे से इस तॉपिक पर बात की तो आज कश्दें पंब बात चाइन पॉलीटिकल सिस्टम ओफ चाइन पॉल इंडिया पॉलीटिकल सिस्टम ओफ साउथ एश्या यह चार तो बने है मेरे पास ग्रूप यह की अने मुझे तो समझ नहीं आठा कि चाइना का कोई मतलब फॉर्म पॉलिस्सीम आप्छाइन आहीं ना अगला नेया ज़िट अप्शनल सब्जाट आया हुआ है फेडरालिजम ऑफ पाकिस्तान मतलब हाव इस इट के आप लोग इतने पॉलिटिकल सोशालोजी का आइडिया है पॉरन पॉलिशी ऑफ पाकिस्तान कंटेंपरिरी मुस्लीम वल्ड अब आप लोग एक्टरन रिलेशन ऑफ पाकिस्तान फॉरन पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ साउथ एशिया पाकिस्तान मुव्मेंट पॉब्लिक एड्मिनिस्टरेशन पॉरन पॉलिशी ऑफ यूए से पॉलिटिकल एकॉनिमी रिसेर्च का पेपर हो चुका है ठीक है यह सारे पॉलिट एंडायनमिक्स वाला मतलब मुश्कील है पेपर ना रखो मुझे पाता है मुझ पर तनकीद हो जाएगी अभी बैटे पैटे तनकीद हो जाएगी एगंटे बाद मसला यह है कि जिसका स्लेव बस नहीं है जिसकी बूक नहीं है और पेपर भी ऐसा क्याता है जो हम कि नेक्स क्यों लाप लोगों का साथ दे तो वह चीज क्यों नहीं रखते आप लोग आप लोग मतलब समझ नहीं आता मुझे बाद में आकर कि अभी बचार हो रहा कि मैं पीर साब ने कहा था पॉलिटिकल सिस्टम ऑप चाइना रख लो हुन पीर भाग गया ते मैं की करा अपनी गलती एक्सेप्ट करो कि आप लोगी सब्जेक्ट रख क्या प्रिश्टा रहे हो तुकि यह सब सर्गोदा इनिवस्टी के पहले सब्जेक्ट है पहला पेपर होने लगा है लास्ट यह किसी ने भी यह पेपर नहीं दिये इसलिए मार्किट में मार्किट में यह पा मत रखना और अगर रख लोना तो मुझे मत आके कहना कि मैं इसका माद हूँ अगले साल ठीक है चले जी बाते खतम करते हैं हमारा कॉपी क्लोज हो चुक है और पाकिस्टान एक्स्टरनल रिलेशन और पाकिस्तान के मैंने गैस भी लगता हूँ हूँ हां जी मैंने गैस बन पाकिस्तान की कितने सवालों के बना रखें वाइंट तू फाइव सिक्स तू पाइव सिक्स पॉर आइट नाइट अच्छा जी ट्वाल सवालों की मेरे आउट्लाइन रहेंगी या तू हंड़न में मैं दे जूंगी अगर किसी ने अश्टरनल रिलेशन और पाकिस्तान प टाजेतू मैंकि शिज की चीज्टों की आउट्लाइन बनाएंगी तू हंड़न में चीजी सुन लें खार्जा पॉलीसी क्या है ॖार्जा पॉलीसी अनाशी होث्ये मयादि ने आप चाना 2 नावत फजार किकासित थे मचांशीर मश्यक रस्टा में पाकिस्तान का पिड़ अफगानिस्तान बहरान पाकिस्तान और अफगानिस्तान के तालुकाद पाकिस्तान के नौट बनाए हुए हैं शी के मुझे नजर आ गए हना कि मुझे नहीं आते यह 200 में होंगे खार्जा पॉलिसी के मकासित अनासिर खार्जा पॉलिसी के महरकात अमेरिका की अदम पहलाओं की पॉलिसी दुनिया पर यूएससार के बखड़ने और मुंशर मुंशर होने के सर जंग की वजुहात मुझे की वस्ता में अमेरिका का किदार चीन पाकिस्तान उसके असराद च चाइना वाला एक बच्चा है ना फॉरन पॉलिसी अगर उसके इतीन सवाल इंपोर्टेंट लगते हो ना चाइना वाले तो मुझ मैं उसको तस्वीर बेजिए को त्यालू अच्छा मेरे पास यह नोट्स बने हुए मैंने कभी एक्टरनल लेशन पाकिसान और फॉरन पॉलि अगर आप लोगों को चाहिए तो टू हंडडर में आपको वह सेवन इंपावर्स हैं अमेरिका और चाइना है जिसके अंदर यह जो चार्पांच सवाल जो मैंने बताए हैं अगर किसी ने पर्चेस करने हो तो मेरा नंबर है जीरो त्री जीरो से अपने अपने यूबर्सटी का नाम लिखे बेज़ें अपने प्रोग्राम लिखें आप पॉलिटिकल साइंस कर रहें या आई आर कर रहें और इसके साथ अपने पेपर लिखेंगर अगर आप इपने ग्रूप में शामिल होना चाहते हैं तब भी आप यही तरीका कार चार जाए है तीन चीज़ें आप लोगों ने बेजने अपने नाम अपना प्रोग्राम अपना उनिवस्टी का नाम और सच आज आप अपनी रोल नबर स्लिप बीजें गें मुझे ठीक है रोल नबर स्लिप का सफीर बनाकर बेजें अपने गुरुप में शामिल होना तब भी और आपने कोई notes purchase करने हैं तब भी यही rules and regulations मेरे group में चलते हैं WhatsApp पर चलते हैं मेरा number दुबारा repeat करने लगे हूं 03060988187 it's my WhatsApp number so stay tuned with me inshallah कल सुबह morning में 10 o'clock international law second में political sociology third number पर दो यह subject हो गया है एक मिनट मैं देख रहे हैं अच्छा दो हो गया है ओके पॉलिटिकल सोचियलोजी सुबह और international law हो गया और पाकिस्तान मुवमेंट पब्लिक अड्मिनिस्ट्रेशन यह जो चार जो सब्जेक्ट है ना यह जो चार सब्जेक्ट के जो मैंने अभी अभी नाम लिए है पॉलिटिकल सोचियलोजी आईला पाकिस्तान मुवमेंट एंड पब्लिक अड्मिनिस्ट्रेशन पब्लिक अड्मिनिस्ट्रेशन की आउप्लाइन मेरे पास अवेलिबल है 200 में पाकिस्तान मुवमेंट की भी 200 में ही है यस 200 में ठीक है और पॉलिटिकल सोचियलोजी के म मेरे WhatsApp पर contact कर सकता है और ये सुबा दस बजे के बाद मैं onward चार classes रखूँगी जिसमें मैं ये एक एक करके सारी classes में थोड़ा-थोड़ा करके आप लोगों को इसके बारे में बता दूँगी ठीक है चले जी ठीक है Thank you so much अपना ख्यार रखिएगा खुद भी खुश रहे हैं दूसरों को भी खुश रहने दे दूसरों पर जीद करने से अच्छा है कि इनसान खुद को बहतर कर ले ठीक है दूसरों की जिन्दगी में काटे और दुख डालने से अच्छा आसू डालने से अच्छा अपने आपको तो सही करें और ऐसी वज़ा ना बने के कोई आपकी वज़े से रोई सिरफ इतना ही कहूंगी कि अपने घरवालों को टाइम दें थोड़ी सी देर के लिए मुबायल साइड पर रख दिया करें अपने बहन भाईयों को अपने घरवालों को टाइम दे तो कि यही आपका सरमाया हयात है, यही आप लोगों की जिंदगी के साथ चलने वाले लोग हैं, जो कि आपका अभी भी किसी भी हालत में साथ नहीं छोड़ते हैं, ठीक है, इसलिए यही कोँगी कि सारा दिन में से पांच-दास आदा घंटे के लिए अपना मुबाइल पर करके अपने घरवालों को टाइम दे लिया करें कि आपकी वालदा ने मैडिसंस लेती हैं तो मैडिसंस ले ली हैं, खाना प्रोपर खा लिया, आपके फादर आगे हैं घर, उन्हें किसी चीज़ की जुरूरत तो नहीं है, उन्हें ठीक है, उनके पास फोड़ी देर बै जयन के लिए आप लोगों को खुड टाइम निकालना पड़ेगा, आदा घंटा, एक घंटा अपने घर की अक्टिविटीज पर नजर रखें, खुदा के लिए आप ही हैं जो एजुकेटिड हैं और आप ही हैं जो अपने घर को सही कर सकते हैं, इस बात के साथ मैं आप